Hello guys, this is Swadesh Singh and now you watching crypto beginner. तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे कैसे यहाँ पे आप एक सेंट्रलाइज्ड Binance या ftx या बाईबिट एक्सचेंज में एक्सचेंज से आप एक ऐसे डिसेंट्रलाइज वॉलेट में अपना फ़ंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आज मैं जो डेमो देने वाला हूँ ये metamask एक मोस्ट पॉपुलर decentralized wallet है। तो इसमें हम ट्रांसफ़र करेंगे अपना Binance का फ़ंड। तो यहाँ पे मैं वीडियो बनाने का पर्पस गाइस इसलिए है कि जो भी आपका यहाँ पे फ़ंड आप यहाँ पे ट्रेडिंग के लिए यूज़ नहीं करते हो, तो यहाँ पे जो ftx के साथ इशू हुआ, ftx ने यहाँ पे क्या किया, यूजर्स का यहाँ पे स्टेकिंग था, उस फ़ंड को उसने गलत यूज़ किया, यानी उसके अगेंस्ट उसने कुछ लोन लिया, तो यानी सारा जो अभी ftx में क्या हो रहा है कि लोगों का विड्रॉल्स नहीं हो पा रहा है और ये बिल्कुल तरह से यहाँ पे बैंक रप्ट हो चुका है। तो यहाँ पे metamask जैसे decentralized wallet में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे फ़ंड में जब तक आप उसे एक्सेस नहीं दे सकते तो आपका जो फ़ंड है वो किसी दूसरे काम के लिए यूज़ नहीं कर सकता है, ठीक। बिना ऑथेंटिकेशन के आपका वो फ़ंड यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ पे कोई भी आपके एड्रेस से कोई भी फ़ंड जाएगा तो बिना ऑथेंटिकेशन के यहाँ पे नहीं जाएगा। तो यहाँ पे अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, तो अगर जो नहीं मालूम तो इसकी रिगार्डिंग मैंने वीडियो बना रखा है, तो आप अकाउंट क्रिएट कर लेना। इसमें बारह वर्ड्स होते हैं, वही आपका एक पासवर्ड होता है। अगर जो वो खो गए तो यहाँ पे आपका decentralized wallet भी यहाँ पे खो गया, आपका फंड समझे लूज हो गया। तो यहाँ पे मेरा metamask ओपन हो चुका है। तो metamask में ट्रांसफ़र करने के लिए मैं पहले कुछ बता देना चाहता हूँ। तो यहाँ पे अगर जो आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप मल्टीपल वॉलेट्स क्रिएट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे आप बहुत सारे वॉलेट्स क्रिएट कर सकते हैं, अकाउंट फोर, अकाउंट फाइव, अकाउंट सेवन। तो यहाँ पे आप दूसरा वॉलेट, यहाँ पे तीसरा वॉलेट, चौथा वॉलेट, तो यहाँ पे आप ही एक ही वॉलेट क्रिएट कीजिए। और यहाँ पे एक वॉलेट क्रिएट करने में देख सकते हैं आपका यूज जहाँ पे एड्रेस ये दिख रहा है, ठीक है, ये एड्रेस यहाँ पे आपके वॉलेट का होने वाला है। अगर जो कोई भी फंड आपको इस एड्रेस पे भेजेंगे तो आपके इसी अकाउंट वन वॉलेट में यहाँ पे आएगा। और ये जो एड्रेस है, अगर जो ये एड्रेस मैं इथीरियम का एड्रेस देखूँ, ठीक है, इथीरियम का एड्रेस देखूँ तो यहाँ पे वो एड्रेस यहाँ पे एक ही होगा। अगर जो मैं रिसीव पे क्लिक करूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे एफ थ्री डी डी, ठीक है, सब अगर जो कोई भी टोकन लूँ, यहाँ पे मैं यू एस डी टी भी लूँ तो यहाँ पे भी आ, क्या कह सकते हैं गाइस, यहाँ पे भी एफ थ्री डी डी वही एड्रेस होगा, वही एड्रेस। अगर जो मैं यहाँ पे नेटवर्क चूज़ करूँ, ठीक है, नेटवर्क यहाँ पे मेन है, तो यहाँ पे मैं आर्बिट्रम पे ही हूँ। अगर जो आप यहाँ पे इसे स्विच करना चाहते हैं Binance स्मार्ट चेन, ठीक है, ये नेटवर्क यहाँ पे दूसरा है। अगर जो आप यहाँ पे इस पे फंड लेना चाहते हैं तो वही एड्रेस लगेगा, बस आपको भेजते समय वहाँ पे जो एड्रेस चूज़ करेंगे तो आपका फंड वो उसी नेटवर्क पे आएगा। एड्रेस आपका सेम रहेगा, नेटवर्क यहाँ पे आप स्विच कर सकते हैं। नेटवर्क चाहे यहाँ स्विच कीजिए, ठीक है, नेटवर्क आपको यहाँ पे अपने सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज में ही स्विच करना है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ डेमो करके। यहाँ पे मैं Binance में कुछ इथीरियम यहाँ पे ट्रांसफ़र करूँगा, तो यहाँ पे इसको हम ओपन कर लेते हैं ऐप को।
यहाँ पे मैंने ऐप को ओपन कर लिया, वॉलेट्स पे क्लिक करते हैं। जैसे ही मैंने वॉलेट्स पे क्लिक किया और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं स्पॉट पे। नेटवर्क थोड़ा स्लो है गाइस। तो यहाँ पे स्पॉट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे मेरे इथीरियम है और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं विड्रॉल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है आपको, सेंड वाया क्रिप्टो नेटवर्क, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना एड्रेस पेस्ट कर देना है जो आपने अभी एड्रेस कॉपी किया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम फिर से एक बार एड्रेस कॉपी कर लेते हैं, एड्रेस कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एड्रेस ये पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे नेटवर्क चूज़ करते हैं, ठीक है। नेटवर्क यहाँ पे आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं, आपका जो पसंद नेटवर्क है, आप जिसमें भी फ़ंड रखना चाहते हैं, ठीक है, जिस नेटवर्क से फ़ंड भेजना चाहते हैं तो उसी नेटवर्क पे आपका यहाँ पे फ़ंड स्टोर होगा। देख सकते हैं यहाँ पे अगर जो मैं आर्बिट्रम पे भेजूँगा तो यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं लगेगी, ठीक है। अगर जो यहाँ पे मैं ऑप्टिमिज्म में भेजूँगा तो यहाँ पे ज़ीरो फ़ीस लगेगा और यहाँ पे अगर जो मैं बाइनेंस स्मार्ट चेन में भेजूँगा तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट सेंट लगेंगे। तो यहाँ पे गाइस हम भेजते हैं, ठीक है, आर्बिट्रम में भेज भेजता हूँ और यहाँ पे कंफर्म क्लिक करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैक्सिमम अमाउंट भेजते हैं और यहाँ पे विड्रॉल करते हैं और यहाँ पे हम इसे कंफर्म करते हैं और यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड आएंगे, ठीक है, वो आपको यहाँ पे पेस्ट कर देने हैं। चलिए इसे हम फटाफट कर लेते हैं और यहाँ पे हमने सारे वेरिफिकेशन कोड डाल दिए हैं। अब सबमिट करते हैं। तो यहाँ पे मेरी विड्रॉल रिक्वेस्ट यहाँ पे सबमिट हो चुकी है और यहाँ पे कुछ ही देर में हमारा फ़ंड यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगा। देख सकते हैं मेरा ट्रांजैक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे अपना metamask ओपन करते हैं कि यहाँ पे मेरे फ़ंड आया कि नहीं आया, ठीक है। यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं और इसे यहाँ पे ऑथेंटिकेट करते हैं इसका। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा वॉलेट है अभी स्मार्ट चेन पे स्विच है, ठीक है, लगा हुआ है। तो यहाँ पे अगर जो हम इथेरियम चेक करूँगा, ठीक है, मैं अगर यहाँ पे इथेरियम टोकन इंपोर्ट भी करूँगा तो यहाँ पे नहीं दिखेंगे, ठीक है। अगर जो मैं इस पर क्लिक करके अगर जो यहाँ पे मैं इथेरियम मेन नेटवर्क पे भी इथेरियम अपने देखूँगा तो यहाँ पे भी नहीं दिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ, ये बग है, एक सौ चौवन डॉलर एक्चुअली में है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ज़ीरो डॉलर दिखा रहे हैं। तो हमने यहाँ पे इथेरियम जब सेंड किए थे तो वहाँ पे आर्बिट्रम सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पे हम जो चेन है वो यहाँ पे आर्बिट्रम यहाँ पे लगाएंगे, ठीक है। आर्बिट्रम नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे, गॉट इट क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं हम रिफ्रेश करेंगे, मेरे यहाँ पे थर्टीन सेवन डॉलर यानी zero point zero two nine Ethereum आ चुके हैं। तो यहाँ पे अगर जो आप नेटवर्क इसे ऐड करना चाहते हैं, अगर जो आपके पास नेटवर्क नहीं है तो यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके, ठीक है, यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। आपको यहाँ पे लिस्ट दिख जाएगी, यहाँ से ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर जो आपने metamask का पोर्टफोलियो चेक करना चाहते हैं, उसके लिए मैं एक साइट बताता हूँ। तो उसके लिए गाइज़ आपको यहाँ पे थ्री लाइंस पे क्लिक करना है और यहाँ पे ब्राउज़र पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। ब्राउज़र पे क्लिक करके यहाँ पे आपको सर्च करना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है portfolio dot portfolio dot metamask dot I O, ठीक है। ये आपको, ठीक है, इस साइट को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कनेक्ट metamask पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कनेक्ट करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप कनेक्ट करेंगे आपका metamask वॉलेट यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरा ओवरव्यू आ चुका है। मेरे पास टोटल जो मेरे metamask वॉलेट में वैल्यू है वो 82 डॉलर है। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आर्बिट्रम का साइन बना हुआ है। आर्बिट्रम पे कितने मेरे पास इथेरियम दिख रहा है और मेरे पास बीएनबी पड़े हुए हैं, वो यहाँ पे बाइनेंस स्मार्ट चेन पे पड़े हुए हैं। इसके ऊपर छोटा सा आइकन बना हुआ है। राका पड़े हुए हैं, वो बाइनेंस स्मार्ट चेन पे पड़े हुए हैं। सूसी पड़े हुए हैं कॉइन जो यहाँ पे बाइनेंस स्मार्ट चेन पे पड़े हुए हैं। अगर जो यहाँ पे एन एफ टीज़ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास जितनी एन एफ टीज़ होंगी वो यहाँ दिख जाएंगी, ठीक। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे आपकी कितने नेटवर्क यहाँ पे सपोर्ट करता है। एवालॉन्च आर्बिट्रम पे कितना फंड है और बाइनेंस स्मार्ट चेन पे कितना फंड फंड है। और यहाँ पे देख सकते हैं इथेरियम पे मेरे पास ज़ीरो फंड है इथेरियम नेटवर्क पे, और यहाँ पे सारे नेटवर्क पे आप कितना फंड है देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ब्रिज का भी ऑप्शन मिलता है, चाहे तो आप यहाँ पे चाहे तो यहाँ पे आप अपने बाइनेंस नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क पे अपना फंड यहाँ पे मूव कर सकते हैं, अगर जो आप मूव करना चाहते हैं, ठीक है।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।